नमस्टार सातियों मैं योडेश गुक्ता इबाब फिर सुस्वाइट करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल रेलवे पार्ट साला पर देखो है क्या ना अभी एक तरह के कोश्चन का फैसन चला है वो कौन से तरह के कोश्चन है मुझे यह ले कोश्चन सौल काने अभी इस तरह के सवाल है और गुरूब डी जो 2018 का हुआ था उसमें भी इस तरह के कोश्चन आये तो कोश्चन मैं थोड़ा पैटन बता दू तादि आपको यह समझ में आए कि कोश्चन पैटन ने क्या है इस तरह के कोश्चन मुझे आपको बताना है कि एक तत्र एक्स है जिस् सवाल जो है हमारा विदिन 10 सेकेंड या 20 सेकेंड में फिनिस हो जाए रहा ऐसे मैंने दो तीन इस जांपल लिये हुए हैं इस तरह के सवालों को सवाल करने के लेगर यह जांपल आपको तभी समझ में आप आएंगे जब आप इंटा थोड़ा सा बेसिक बाते समझ लोगे तो चलो फिर हम लोट इसनी बेसिक बाते सुरू करते हैं लगबट 20 मिनट के इस वीडियो में आप लोग को बहुत सारी एक्ट्रा जनकारी भी मिलेगी फिलाल मैं आपके सामने पहले कुछ अटॉमिक नंबर डिश्टस करूँगा तो मैं आपके सामने पहले कुछ अटॉम तकी अटॉमिक नंबर याद किये हैं तो वेरे गुट तो मैं एक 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 अटके बताता हूँ जो सबसे पहली अटॉमिक नंबर होती है एक वो हैट्रोजन की होती है दूसरी सरहीलियम की होती है तीसरी लीथियम की होती है और उस्टे बाद जो अडली होती है सर वो होती है बेरैलियम थी ठेड़े पाच होती तotherapन थी 6 होती टार्बन के साथ होती नाइट्रोजन थी 8 होती ओ्सीजन थी ओचे उस्टे बाद 9 तुम्हारी होती है फ्लूरीन थी और 10 होती है तुम्हारी नियोन तो 10-30 अट्uition अत्ほहनो यहाद होटे ही सब्सक्राइब के अच्छे सवाल देखिए आवस्थानी के तो मुश्टली सवालों में यही वाले ओप्शन है थोड़ा कंफ्यूजन में डालते हैं कोई बात रहे याद कर लीजिए हाइड्रोजन हीलियम लीथियम बेरिलियम बुरॉन कार्मन नाइट्रोजन औक्सीजन फ् पंद्रा फास्फूरस टा सूला सल्फर ओके 17 तुबारा हो जाता है क्लोरीन का 18 तुबारा हो जाता है आरगन का 19 हो जाता है तुमारा प्रोटेशियम का और 20 हो जाता है तुमारा टैलसियम का तो यहाँ तक भी है टॉमेट नंबर आपको क्लियर होनी चीए मैरे बाद और तो हो दिया तीसर इत्रिश में चाहता है तो इत्रिश गारे टेनियम चाहता है एस्ग लिंडियम का निव मैं चसा लिन के परवेश है यहाँ ने ऐधीन वन अब लं चीए और प्रपेश्वर 9 तो सस्कू है highly खुन पुदियालीयमम का पच्चिस हो जाता है मेड नीज, लीटोव ये मेड नीज, 26 तुमारा ओर आरव, 27 तुमारा कोबाल, 28 तुमारा निकिल, 29 तुमारा जो है किया बोलते हैं, उसका हो जाएगा कॉपर, और 30 तुमारा हो जाएगा जीन के का, 30 तुमारा जीन के का, तो यहां लिय्ट पोड़तम होता है projekt थे स데 नियम और loud से लेनियम धो लिस्या किसलों से आधार्स यह र assessments हैं और जो विश्यर एक आधाष ए क्योंड़ closely में दो को था हूँ धर यहाद सब्सक्राइब्क हम ओगिश्द्रिश श्रसन हो करें देजना हैं मैं इद बार रिपीट टड़ देता हूँ ना, हैड्रोजन एट, हीलियम दो, लीथियम तीन, बेरेलियम चार, बोरोन पांच, टाडवन छे, नैट्रोजन साथ, अक्सीजन आठ, फ्लोरीन नौ, नियोन दस, सोडियम ड्यारा, मैदीशं बारा, अलुमिनियम तेरा, सिल्टोन चाउदा, फासपुरस पंद्रा, सल्फर सोला, क्लोरीन सत्रा, आर्गन अठारा, कोटेशियम उननिस, और टेलसियम भीज, इदर आईए, इस्टेंडियम एक्टिस, टैटेनियम वाइस, वैनेडियम तेज, क्रोमियम चौविस, आपका जर्मेनियम, डैलियम और आर्सेनिक, ये एक ही आवर्थ में आजाते हैं लाइन से, फिर इस्टे पास चौतिस सेलेनियम, फिर ब्रोमीन, फिर ट्रिप्टॉन, ब्रोमीन का 35 रटा हुआ होना चाहिए, कई बार आता है, और ट्रिप्टॉन का 36 होता है, तो यहाँ पर देखो, मैंने आपके सामने modern प्रिप्ट टेविल बताई है, हम लोग प्रिप्ट टेविल को पूरा डिटेल में नहीं समझने जा रहे है, हमके ओल उतना समझे लिए, जिससे की वो मेरा सवाल सौल हो सके, तो प्रिप्ट टेविल को गोर से देखिए, यह जो खड़े-खड़े कॉलम है, यह सब तुम्हारे कहलाते वर्ग, तो आप देखिए, एक, दो, तीन, इस तरीटे से लेखे, देखिए, अठारा, इस तरीटे से लेखे, लाइन चार और जो उन्ट लाइन पाँच छे साथ आप इसको अलग से टाउंट मत टरना जो ठोटी ये जो छे और साथ लिखा है ना ये एक्चुली में छट्वी और साथ्वी का ही कह सबते हो इनकंप्लीट रूप है आप जोर से देखिए यहां तक 57 तक आया 57 के बाद 72 शुरूँआ ना हला कि 57 के बाद 58 आना चीए तो 58 से लेके एक 51 तक अलग से रखा दिया लेके है ये छट्वा और साथवा आवर्थी ऑडिस तो आवर्थ की कोई संख्या पूंचे टो आवर्थी की संख्या हार्जोनता लाइन सिर्फ और सिर्फ आपको साथ बता नहीं है आवर्थ ते वर्ड तभारे एक को यह रखा तो वर्टों कि संथे 18 बताने है आवर्थ यानि होरिजोंटल लाइन साथ बताने है तो आग गौर से देखे जब भी आप लोगों से अचा कौन कौन से आपको एटम याद करने है आपको मैं बता दू पहला वर्ड याद करना है दूसरा याद करना यह जो पहला और दूसरा यह तुमारा आता है एस ब्लोट में यह तुमारा किसमें आता है एस ब्लोट में फिर तीन से लेके बारा तक तीन से लेके बारा जो वर्ड है वो आता तुमारा पी ब्लोट में पी ब्लोट में और तेरा से लेके अठारा तक तेरा से लेके अठारा तक जितने भी तत्व है सर वो सारे ते सारे तत्व आते हैं तुमारे D-Block में तो यह याद कर लो कि कौन कौन से वर्ड S-Block में आते हैं कौन कौन से हमारा P-Block में कौन कौन से D-Block में तो S-Block में आते हैं तुमारे पहला और दूसरा वर्ड उस्टे बाद P-Block में आ जाते हैं तीन से लेके बारा वर्ड और तीन से बारा तक टी अजर संख्या कोई देखिए तो P-Block में जो वर्गों की संख्या है वो 10 है टोटल वर्ड थे 18 तो P-Block में 10 वर्ड राए S-Block में 68 के 2 वर्ड राए 10 दुबारा तो बादी देखिए हमारे 6 वर्ड तुमारे D-Word में आते हैं ठीक है और लास्ट पर देखिए जो 6 और 7 लिखा है न ये टहलाते हैं तुमारे S-Block Element इन्टों हम लोग बोलते है F-Block Element F-Block Element दो सिर्णियों में रखेड़ हैं 2 सिर्णियों में रखेड़ है उनमें से 8 सिर्णियों होती है तुमारी Length and Knight Saricide जिसको आप 6 F सिरी भी बीचाते हो Act and Knight Saricide जिसको आप 7 F सिरी भी बीचाते हो Length and Knight Saricide देखिए 58 से लेके पूरी 78 तक है हा unjust condition के 88 से लेके 58 से लेके 99 तक है तो चौदा इधर वाले तत्तों होते हैं, लेंधे नाइट के चौदा तत्तों होते हैं, और उसमेद देखे, एक्टे नाइट सिरीज, एक्टे नाइट नीचे वाली होती है, 90 से लेके 103 तक है, और 90 से लेके 103 भी 14, 14, तो टोटल धारत ना, S ब्लोक में जो तत्तों टी संख् यह वो 88 होती है अलद़ख ब्लोक में अलद लग तत्त होते हुआ भी याद का देता हुआ आप लोग को एँ डिया देटा हो को कुँछ ऑले आवरत में सिर्फ दो प्तत्तु है रिद्यार एग्डरोजन grid आज टेज यह है D blot में दूसरे आवर्थ में कोई तत्व नहीं और तीसरे आवर्थ में देखिए दूसरे आवर्थ में P blot में तत्व है इसी तरीटे से तीसरे आवर्थ में देखिए तीसरे आवर्थ में तीसरे आवर्थ में जो तत्व है सर वो सिर्फ और सिर्फ हमारे जो S blot भी आ जाएड़ा, D blot भी आ जाएड़ा, P blot भी आ जाएड़ा, पाँचवे आवर्थ में देखिए, S blot भी है, D blot भी है, P blot भी है, लेडिज़ अब छटवे आवर्थ की बाद करना तो S blot भी है, D blot भी है, और ये S blot भी आजाए डा और सेम तरीटे से साथ में में भी I blot आजाए डा ओके और एफ बात सुनिये आपको कुछ तत्तोटी संखिया, कुछ तत्तोटी नाम वो याद होने चीए, कौन-कौन से वर आपको वो भी बता दू आपको जो नाम याद होना चीए वो एक तो पहला वर पूरा रटा होना चीए दूसरा रटा होना चीए और 13 से लेके पूरा 18 जहां पर तुम्हारे कह सकते हो अचा ये ये ओल्टा लिए ता आप लोग बताए रहे नहीं ये D blot है ये D blot है और ये क्या है? ये P blot है इसमें सही कले ना ये D blot है और ये तो भाड़ा P blot है इसमें सही कल लीजे ना तो मैंने ये ताहां कि आपको पहला वर पूरा याद होना चीए दूसरा याद होना चीए 13, 14, 15, 16, 17 ये याद होना चीए बीच वाला D-blot अड़ा आपको नहीं भी याद हो रहा तो भी टम चल जाएगा, अब मैं आपको बताता हूँ, पहले आवर्थ में देखो, हाइड्रोजा ने, लीथिया में, सोडिया में, पोटेशिया में, रूबीडिया में, सीजियम, फ्रांसियम, दूसरे आवर्थ में बेरियलियम, मैडनीशियम, कैल्सियम, इसे कैल्सियम, स्ट्रोंसियम, बेरियम, रेडियम, इसे बात बीच वाले D-blot छोड़ दो, तेरहे वर्थ में देखिए, वह बोरान से सुरू हो जाता है, तो बोरान का हमारा पाँच होता है, मैंने बताया अभी अभी, तो बोरान, Aluminium, Dalium, Indium, Thelium Boron, Aluminium, Dalium, Indium, Thelium जब्टि चॉधूरे वर्ड में देखे Carbon, silicon, Carbon वाला आ जाता है Carbon, silicon, germanium, tin, lead Lead तर बस याद करोश को Nitrogen, Phosphorus, Arsenic फिर ये Antimoney होता है फिर ये विश्मत होता है फिर सोले वर्डे और Oxygen, Sulfur, Selenium, Telenium Polenium फिर फ्लोरीन, प्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, एसेटी फिर हीलियन, नियोन, यह तो पूरा यादी होना चाहिए तो आप लोग को D-block element छोड़ देना ठीक है आपको सिर्फ और सिर्फ S-block element उपर से नीचे आद होने चाहिए और P-block element उपर से नीचे आद होना चाहिए अचा, अब मज़े की बात मैं आप बता दू यहाँ पर जो आवर्त में संख्याय लिखी होती है वो लगाताल लिखी होती है लगाताल लिखे होने का मतलब यह देखिए अगर आपका यहाँ से सुरुआत होती है लीथियम से तो यह चार नंबर में बेरेलियम और चार के बात देखिए उसी आवर्त में देखिए बोरान 5, 6, 7, 8, 9 सेम तरीटे से देखिए तुमारा यह 11 हो लिया 12 हो लिया और 11, 12 के बात देखिए 13, 14, 15, 16, 17 यानि होर्जोंटल लाइन में जो संध्याय लिखी है वो कैस्त तो क्रम से लिखी है लेड़ी ये क्रम जो है केवल 5 तर वैलेड है देखो 5 तर सब प्रुष सही चल्ला है लेड़ी छटवे के बाद जैसी 57 तक आना रुट जाना 57 तक आनिर बार रुट जाना फिर 58 से लेके 63 तर अलग है उसी तरीटे से 7 में जब ब्लॉट आना तो वहां 89 में रुट जाना अब देखो 89 में रुट जाने के बाद आपको 90 से लेटर 103 अलग है तो उसे दो कोशन बहुत पूछे जाते है एट कोशन आता है जि बताओ यह जो लेंथे नाइट लिठागो ना 57 और अटे नाइट तो लेंथे नाइट और अटे नाइट जो होता है वो F ब्लॉट तक तो नहीं है लेंथे नाइट देखो यहाँ D ब्लॉट में आया है तो Lengthenite और Attenite जो है वो D Blot Element ए संतावन और नवासी वाला जबकि उसके बाद जब Selenium आ जाता है Selenium से शुरुआत होती है अंठावन से और Thorium तो Selenium और Thorium तब यह तही जाके हमारा आ जाता है 6F और 7F से दीजमें आप हो सकते तो इस्टो याद करने की टोसिस टीजिए हडा चलो अब मैं आपको इस सब चीजों का थोड़ा सा हिस्ट्री बता दू यह देखिए आपके सामने मैंने प्रियोडे टेबल का एक डमी डेटा रखा हुगा है हम लोग इस्टो देखने की टोसिस टरते हैं क्या यह उस तरह से टाम कड़े रहा तो देखिए यह तुम्हारा क्या सकते हो पहला वर्ड हो दिया दूसरा हो दिया यह तीसरा हो दिया चौथा हो दिया यह पाचवा हो दिया चटवा हो दिया आठवा हो दिया नौवा हो दि यह आवर थे, पहला आवर थे, दूसरा आवर थे, तीसरा आवर थे, चौथा आवर थे, पाचवा आवर थे, छटवा आवर थे, और सातवा आवर थे, मैं यह इसलिए आपको बनाते दिखा रहा हूँ, ताथी मैं तत्तोती संख्या को, तत्तोती नाम को थोड़ा याद आश यह दोनों मैंने लिखे यह दोनों हमारे कौन से इलिमेंट होते हैं सर यह ऐलिमेंट S ब्लॉक होते हैं S ब्लॉक यह तोवारा P-Block है, क्या वही है, P-Block, और मैंने एक और आपको बात बोली, कि जितने भी हमारे एक आवर्थ में होगे, उन्टी संख्या जो है, क्रम से होगे, तो पहले मैं आपको याद कहा देता हूँ, देखो, यहाँ पर तुम्हारा था hydrogen, फिर था lithium, फिर था potassium, फिर थ medium, और फिर था cgm, और फिर था francium, पहला वर्ड रियाद होगे है, मैं आवर्थ सार्णी को भढ़ने की कोजिस्टर रहा हूँ, आपके सामने, दूसरे वर्ड में शुरुआद होती बेरेलियम से, फिर magnesium से, फिर calcium से, फिर strontium से, फिर barium आता है, बेरियम, और फिर आता है radium, बेरियम के बाद आता है दोस्त बारा, radium, बोलो, इतनी बाद सापको clear है न, बीच वाला मुझे नहीं पता, अब मैं भरना भी नहीं चाहूँ रहा, अब मैं यहां से भरना सुरु करता हूँ, सर तेरा से क्या हो, तेरा से हो जाएगा boron, फिर aluminium, फिर gallium, फिर indium, और फ हमारा क्या सकती है, यह aluminium के बाद हमारा sulfur आ जाएगा न, यह boron के बाद हमारा क्या आ जाएगा, सर boron के बाद हमारा आ जाएगा, boron की संध्या पास थी, तो पास बाद कार्बन, कार्बन, कार्बन 14 में आ जाएगा, कार्बन, सिल्कॉन, जर्मेनियम, कार्बन, सिल्कॉन, औ बिसमाथ एंटीमनी तो हम लोड स्वी से सूटरते हैं और फिर बिसमाथ बताओ फिर अगला आजाए दो तुमारा सोलवा दो पें दे आत्रो और सीजन से सुरुआ आत हुई थी यह नहीं दिठाई दे आप तो तो और सीजन और सीजन ते बाद सलफर देखो और सीजन आया औ क्लोरीन बढ़ाए दा तो क्लोरीन बढ़ाए दो देख लीजे तो यह आजाए दा तुमारा क्लोरीन फिर आजाए दा पहले क्लोरीन से क्यों पहले तो फ्लोरीन फिर क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन एकसेटीन अना फिर यहां पर सुवात उपर से हीलियम हीलियम नियॉन मैं और भी भर सकता हूं मैंने यह था है केल्सियम के बाद क्रम से भर देना हां तो इक आ гол आ इंश्टॉंशियम आज आए रहा व्र ताइनओं पर वेनेटियम आजियर है पिर इस टोफड्य वेनेदियम आजियर है बेरे선 ग्याव 24, 25 आता है मैदनीश का 26 औरहन 27 आता है तुम्हें कोबाइड का 28 आता है तुम्हीं नीखिल worry अडिल 29 तुम्हारा आता है 29 तुम्हारा आता है इसका आकॉपर का मैं कॉपर जोपर ऊस्के बाद यहां बारा है। वाराkiem गुशा है लोते तो कौपर के बाद बताई यह अडला क्या आजाए रहा जाए रहा जिंग चेक कर लो जा दो मैंने बहुत सारे कहीं न कहीं भर दिया अब मुझे भले ही उनके अटॉमिक नमबर पर्मारू का नाम नहीं यादे लेकर मुझे पता है दो इस टॉंसियम के बाद यहां जो भी आ सकता हूं मैं आप तो बता दू यहां पर еस टॉंसियम को थोड़ा सा घलन थो लिया यहां पर थेंडियं नहीं यहां पर इसंडिय। ये स्ट्रॉंसियम ये स्ट्रेंड एसी एसार तो भले ही मुझे बीच वाले तब तो ना पता हो लेकिन मैं उनकी अटॉमिक नंबर जरूर भर सकता हूँ अटॉमिक नंबर भरने में मुझे जरा सी भी तकलीफ नहीं है कैसे मैं आप लोताता हूँ हाइडोजन की अटॉमिक नंबर होती एक लिधियम की 3 सोडियम की 11 पोटे शियम की 8 जोड़ दिया उननेस अठारा जोड़ दो तो अठारा जोड़ दो 19 में अठारा जोड़ दो सैतिस रुबेडियम सैतिस ओड़ ए स्ट्रोंसियम 38 तो जोड़ यानि यहां पर टरंफर्म 49 वाली तत्त वाल आयगा यहां पर 40 वाल आयगा इस तरीटे से जाते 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 41 42 43 44 46 47 48 यहां पर 48 कि प्रिंडी पनमादू संख्या उन्चास 50 59 52 53 54 इस तरीटे में 18 और जोड़ो तो 38 में 18 में जोड़ो तो कितना हो जागा 56 यानि बेरियम तुमारा 56 होगा तो यहां पर 57 वाली परमाडू संख्या आए दी तनफा में और 57 वाली परमाडू संख्या मैंने अपसे कहा भी ता याद कर ले ना लेंथे नाइट नाम बोला था लेगे 57 के पाटर देना 58 से 58 यहां तो इसना मतलब यहां सुरू हो जाए दा 72 से बातर तर त्यातर चोहत्तर पचट्तर सेट्र सेट्र ससत्तर अठतर अठतर 89 असी यह सी फिर 81 82 83 84 85 86 अब इस ते बाद 86 के बाद अब यहां देखो यह फ्रांसियम 87 88 88 यह रहा रेडावंडर टितना होत 87 88 ओके फिर यहां से 89 से सुरू हो जाये दा यहां पर 89 तो यहां रहेडा यहां टो 89 मैंने टाहता संतामन लेंथे नैट होता है 89 808 होता है फिर 90 90 से लेटर एचसो तीन यह तुम्हारा आ जाये दा एचस्ते नाइट सीरीज यहां पर रहे दा यहां आए ना तुमारा 804, 805, 806, 807, 808, 809, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 117, 118, 118. 118 वाला जो तत्तो होता है वो त्वारा OG होता है लाश्ट वाला. तो आप देख पाए कहीं ना कहीं मैंने एक ओर वियू बनाया कि हां सर आटमेंट नमबर. इतने याद होने चाहिए जो मैंने आपको सामने लेठे है ठीक है चलो आपके दिखिए मैं और तुछ बाते कड़ूंगा अभी मैं वाले कोशंट की और आऊंगा लेकर मैं आपको आवर्थ सांडीटा थोड़ा डेटेल देना चाहता हूं देखिए साथ आवर्थ मैंने बता वन होता है ना आवर्थ वन में दो तक्त होते हैं दो तक्त जिनकी परमालू संथ्या एट से लेके दो के बीच होते हैं आवर्थ दो में आठ तक्त होते हैं आवर्थ तीन में भी आठ होते हैं आवर्थ चार में अठारा तक्त होते हैं आवर्थ पांच में अठारा तक्त ह आवर्ध 6 में 32 तत्त होते हैं錗ो बहुत दॉत कि योड़ जोड़ लेदे। इन षब को जोड़ा आहे होटे आएम डोलो को जोरी हो जोड़ा इसे आवर्थ मन में सिर्फ और सिर्फ एक्स ब्लॉट एलिवेंट होते हैं लेगे जैसे तुमने आवर्थ दो टहा जिसमें आठ तत्वाग है तो शुरुआत के दो लाश्ट वाले इछ है पी ब्लॉक वाले इसमें परमारू संख्या जाएगी तो वारी तीन से लेके दस 19 से लेटे अब अडले वाले में 18 तत्व है तो 18 में 18 जोड़ो 36 सुरुआत होड़ी 36 से फिर 18 जोड़ो 24 फिर आपका कर सकते होड़ी यहां देखिए यहां पर सुरुआत होड़ी हमारा 37 होड़ी है यहां 54 होड़ी 55 से लेटे 55 यह बाद फिर आपको इसमें 18 32 जोड़ना प गार्टीर यह एक से छॉटार। तो यह मैंने जो लिखा न न? A V 8 में परश़िया उनृप Sथय को तो दूसर ciao में उस सारे, बता सकता हूं कि यफ़रूओं angry P, S, और P उचे उस्टेबाद देखिए, अढ़ला वाला आवर्थ 3, आवर्थ 3 में भी S, और P बलॉट होगा ज़्यरी S, और P बलॉट वाले तत्तों दे आवर्थ 4 में S, P और D, ये तिनों बलॉट वाले तत्तों दे आवर्थ 5 में SP and D तिनों blot वाले तक्त्त होंगे आवर्थ 6 में हाँ आब आवर्थ 6 में SP, D, F तिनों blot वाले तक्त्त होंगे जब कि आवर्थ 7 में SP, D, F चारों blot वाले तक्त्त होंगे तो टिस आवर्थ में कौन настро block element है ये वी आपको बहुला बाचाव अब मैं आपको एक ओवर्व्यू देखाता हूं, जैसे मैंने ठाहा कि मेरे पास एक ऐसा दक्तो एक्स है, जिस्ती पर्मारु संख्या पच्पन है, तो तुम्हीं ये पताना पड़े रहा कि ये टॉन से आवर्थ में आता है, तो तुम्हीं ये ढूंडो, पच्पन हमारा आय तो देखो पच्पन हमारा यहां आया, आवर्थ 6 की शुरूवात पच्पन से 86 की बीच्पन, यानि आवर्थ 5 पर्मारु संख्या पच्पन, टन फाम आवर्थ 6 ततततत हो जाएडा, आशने कोल भी पर्मारु संख्या ले ले, इंडिविज्विजूल तुछ भी ले लिज तो 115 सत्ता यह रोल नंबर देते हो ना जब एज्जाम देने जाते हो तो 87 से 118 ती बीच 115 आरा है रिष्टा बतला जब 87 से 118 ती बीच आरा है तो that means यह हमारे आवर्थ जो है रिष्टा तत्त हो जाए रहा आवर्थ साथ पतत्त हो जाए रहा तो तीसी भी तरह की कोई भी परमाडू संध्या मैं देदू तो at least आप यह तो बता सत्ते हो ना टिवो तीस आवर्थ का तत्त है बताईए और उनमे से भी सबसे जादा जो इंपोर्टेंट है वो यह है आवर्थ 4 आवर्थ 4 तो सबसे जादा इंपोर्टेंट है 19 से लेटे 36 बहुत पुछा जाता है आवर्थ 3 भी बहुत इंपोर्टेंट है और यह सारे इसलिए मैंने देखो शुरुआग में आपको एट से लेटे 36 तक्टी परमाडू संध्या याद करा दी कि हाँ एक से लेटे 36 तक्टी याद प्रलो तुम लो ओके चलिए अरली वाली स्लाइट देखिए अब मैं आपको कोशन को सॉल्ट आना से ठाता हूँ तो यह देखिए जैसे कि यह मेरा पहला कोशन मैं इतनी डिटेल इसलिए ताटी आप तो आवर्थ 3 बहुत सारी बाते पता हो एक ततो एक्स जिस्टा आवर्थ 4 है अब देरो डैरेक्ट हम लोग कैसे करेंगे सर एक ततो एक्स है जिस्टा आवर्थ 4 है ठेखिए और वर्ड क्या है 18 है सर वर्ड 18 है और आवर्थ 4 है तो आवर्थ 4 से यह पता चला कि इस्टी परमाडु संख्या 19 से 36 बीच होनी देखिए आवर्थ 4 क्या था परमाडु संख्या 19 से 36 यानि यह हमारा एक्स एक ऐसा तत हुना चीए अब या करो वर्ड 18 में क्या आया था सर वर्ड 18 में तो वो आया था आ ए टैसकी होती है अत्री जैसे और आ क्या क्या थी हीलियम नियोन आरगन क्रिप्टोन जीनोर यह तो था तो अब आप ये सोचो इन से किस्की परमाड़ु संच्या 1936 भीचे तो helium की 2 होती है neon की 10 होती है argon की 18 होती है क्रिप्टॉन की 36 होती है देख लो क्रिप्टॉन की 36 है यानि confirm x जो होगा वो हमारा एक क्रिप्टॉन तद तो होगा x क्रिप्टॉन होगा देखो आपने x पहचान कर ली अब इनों ने देखो y के बार्य में पहरत् 2 ओटा है तो भाई मेरे अगर वह y आवर्थ 2 ओटा है थोड़ा सोच में देखोंच होती है तो आवर्थ 2 में क्श्की मिया क्शली परमाडुसंख्या 3 स bara 10 tu भी चाहता है तो जो भी वाइट आंसर ओड़ा उसकी पर्मारु संख्या तीन से दस्टी भी छोड़ी लेटे उनों नहीं टाहा वर्ड चौदा है अब याद करो वर्ड चौदा में क्या आया था तो वर्ड चौदा वाला जो ड्रोप था ना वो ऐलुमिनियम के ज़स्ट तर्बन, सिल्टोन, जर्मीनियम Dus arelikरे लेट अब टार्बन की पर्मारु संख्या तो तीन से दस टिवी छोड़ी टार्बन की पर्मारु संख्या होती है 6 इसली यग लाइं Τार्भन के बराबर हो ढाइना पोला बच्र क्लियर है ना तो वो सब याद है तो आप लोग डिरेक्ट तो X हमारा क्रिप्टॉन होगा और Y क्रंफर्म कारदन होगा ठीक है चलो एक और प्रेक्टिस करते इस तरह के सवालों की देखिए बुला जा रहा है कि बताइए ग्रूप में एक तत्व X जिस्टा आवर्त तीन है आप देखो थ सर वर्ट सोला में टॉन आता है सर वर्ट सोला में क्लोरीन से पहले क्लोरीन सत्रमें वर्ड में आएड़ा क्लोरीन सत्रा है सत्रमें वर्ड में ऐसे आधर लो तो क्लोरीन से पहले टॉन आता है तो टैदेना क्लोरीन से पहले जो आता है वो तुमारा आ जाएड़ा ओसीजन oxygen नहीं, oxygen है sulfur, sulfur आएड़ा, तो chlorine से पहले sulfur, तो इस्टा confirm मतलब है कि X तुमारा sulfur होड़ा तोटी 11 से 16 ते बीच लेना है हमें, हरा, तो X हमारा sulfur पता चले है, यह sulfur होड़ा Y देखी क्या बोला जा रहा है Sir Y जो है, वो भी आवर्थ 3 तक तो है, आवर्थ 3 तक है तो आवर्थ 3 का है, इस्टा मतलब परमारू संथिया ड्यारा से ड्यारा रिवीच होड़ी और वर्थ दूसरा है तो वर्थ दूसरे में याद करो sodium वर्थ पहले में आता है और वर्थ दूसरे में magnesium आ जाता है जबकि जब alonium आते है तो वो ड्यारेक्ट जो है, वर्थ 13 में जाता है कोटी बीच में deep lot पड़ जाता है तो इस्टा मतलब हुआ कि वर्थ दूसरा है तो तरंफर्म वाई तुम्हारा magnesium होगा तो X और Y कि मैं पहचान आपको काना बता रहा हूँ अब इसमें से बहुत सारी बाते पूर्ची जा सकती है भाई X तुम्हें पता चल लिए sulfur, Y पता चल लिए magnesium तुम इन दोनों टे बीच में पर्माडू अडू सूत्र बना दो, तुम्हें बता उसका अडू भार क्या होना चीए, है ठी नहीं ऐसे धेर सारे प्रस्नि अब बनाए जा सकते है हाना, चलो, से उजटता पूछ सकता है ठी एक्सोल वाई टी सो उजटता त्या है चलो, यला सवाल देखिए का जारा है, एक तत्तो एक्स है एक्स के बारे में बोला है, ठी एक्स जो है अब वो आवर्ट चार का है तो आवर्ट चार है, तो इस्टा सीधा से बतलबे परमाडु संक्या उननेस से चत्तिस्ट भी चोगी और वर्ग देखिए तितरा है सर, आठ है वर्ड आठ है, अच्छा वर्ड आठ भी जो ने टह दिया बड़ी अच्छी बाद सर, यह जो वर्ड आठ है न, यह टिस्वे वर्ड बे जाए न सर, एक पहला दूसरा वो तो हमारा उसमें आजाता है S ब्लॉट में, फिर 12, 13 से लेटर 14 से लेटर, 18 तर, P ब्लॉट में लेटर इननोंने वर्ड आठ कह दिया चलो कोई बात रही 19 से 36 होना चाहिए, वर्ड आठ होना चाहिए तो याद करिए, मैंने आपको बताया है बहुत ध्यान से सुनना चैदे में मैं 19 से 36 बना रहा हूँ तो 19 से 36 में याद करिए सबसे पहले तुभारा Potassium पहले वर्ड में फिराजायारा पोटेशियम मैं थुडा और इधरसे लिपता हूँ तो सबसे पहले वर्ड में थे अधर करिए,வरा-टैّनियम फिर वनेडियम वनेडियम प declar mejor पर prag ॱमेडियम फिर तम्हारा arrow इस तरह सा दूद 9 तो ये तुम्हारा पढ़ेरा पहले वर्ड में फर्स्ट वर्ड में ये पढ़ेरा सेकेंड वर्ड में और ये पढ़ेरा तुम्हारा थर्ड वर्ड में ये फोर्थ वर्ड में ये फिर्थ वर्ड में ये सिथ्थ वर्ड में ये सेवन्थ वर्ड में और ये एर्थ वर्ड में चेटल लोगा तो जब ये एर्थ वर्ड में है आठवे वर्ड में तो X की पहचान हो रही कि सर X जो है वो तुमारा आयरन हो रहा X क्या हो रहा आयरन हो रहा मैं इस बाद को सम्झाने के लिए आप लोगों को एक चीज और सम्झा दू ये चीज बड़ी इंपोर्टेंट है ये कोशन भी बहुत इंपोर्टेंट है मैं आपको बता दू ये जो तुमारा इस्टेंडियम से सुवात होती इस्टेंडियम भी परमारु संख्या 21 होती है उनकी परमारु संख्या जो आ रही है उसमें से दो धटा दो दो धटाना नहीं सौरी दो जोड़ना 21, 21 से तीसरे टाइटेंडियम में 22 आ दिया ये तुमारा चौथे वर्ड में आए रहा चौथे वर्ड में आए रहा ठीक है आप चाहो तो इसको ऐसे देख भी लो कुई बड़ी बात रही है देखिए मैं आपको दिखा दू इसको ये देखो ये देखो ठीक है आप देखो गोड़ से इस्टेंडियम तीसरे वर्ड टाता तो है टाइटेंडियम चौथेटा है वेनेडियम पाचवेटा है क्रोमियम छेटवेवर्ड़ा है तो परमाड़ू संक्या 24 जैसे ही तो चार लेके दो जोड़ दो क्रोबाड 27 है तो नौवे वर्ड़ में 28 समझें तो डैरेक्ट जो जोड़ दा है अब मैं आपको देखू यहाला सवाल फिर से एक बार सॉल करने की कोशिश टरता हूँ अब मैं आपको देखाता हूँ कि यहाला सवाल अब लोग कैसे अटाइम्ट करने लिए यह वाला सवाल ता ना तो सवाल देखू क्या था सवाल यह था कि एक तत्व एक्स है जिस्टा आवर्त चार है आवर्त चार है तो इस्टा मतलब पर्माडु संक्या ज्याया है 18 से लेके 36 भी चोड़ी और वर्ग इन्हों ने कह दिया 8 है वर्ग कह दिया 8 है तो वर्ग 8 है यह तो हमारा D-blot में जाए रहा क्योंकि पहला दू तो इस्टा सीधा सा लोजित यह है कि वर्ग 8 को बनाने के लिए आपको दो धटराना पड़े रहा तक तो पहचानने के लिए तक तो से वर्ग में जाना होता दो जुड़ना है तो टर्ण फर्म इस एक्स्टा जो मान हो जाएगा वो तुबहारा 26 वाली पर्माडु संक्या होती और 26 वाली पर्माडु संक्या होती है एरन के साथ चलो अडला कोशन देखिए अब वाई को पहचानने इस बार करते हैं वाई देखी क्या है सर वाई जो है वो आवर्थ 4 है आवर्थ 4 तो आवर्थ 4 भीया 18 से लेकि 36 तीवी छोड़ा लेकि इन्होंने वर्ट बोल दि 29 ग्यारा में से अटा मुझे दो घटाना है या 9 आए डा और 9 तो मतलब 29 से उड़ा और 29 वैसे आजाता है तुमारे कॉपर में ठेक है लाइन से याद कर लीजे स्पार्ट लाइन से याद करने डा मतलब यह है कि इस्टेंडियम तुम्हारा तीसरे वर्ड में आए डा इस् क्रोमियम मैडमी यह क्रमसा जो है तीसरे चौथे पाचवे इस तरीके से आता जाता है इस बाद को याद रखिए रहा तो लाइन से जब कॉपर आए रहा तो वह ड्यार में वर्ड में आ जाए रहा जिनका आए रहा सर वह बार में वर्ड में आ जाए रहा बस इस बात लिय दो है ओके तो आवर्थ चार है एक्स्टा तो इसकी मतलब परमाणु संखिया तुबारी तहां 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 हो लिए 18-36 हो लिए आवर्थ चार बोला जा रहा है और वर्ड इन्होंने दो बोला तो सर वर्ड दो तो तुबारा एस ब्लोक में आता है एस ब्लोक तो 18-36 टी बीच में भाई 18-36 टी बीच में आपारा 18-36 रही उन्ने से चतिस रही उन्ने से चतिस लिटायर मैंने तहां या उन्ने से चतिस टलेना ठोड़ी ओ ग्यारा से अठारा हो लिए तरह उन्ने से चतिस टलेना उन्ने से चतिस ओके चल 11.16 ये साही ए 18 वाला 1936 ठीक है 1936 हां तो ये सवाल मुझे सॉल्ट रना था सवाल ये था कि बताएं आवर्ड है तो 1936 वर्ड दूसरा है वर्ड दूसरा है 1936 हो नहीं 19 पोटेशियम रहुता है लेड़े पोटेशियम तुभारा वर्ड 1 में होता है पहले वर्ड वे तो टेल्सिऊम इस् Moving परमाडू-संखनि जाएगी तथ नौसे लेकस नहीं ग्याद समय Бाला इप तो इसे सब याद कर ले ना सेक्ड़नका अब बोल दिया तो वर्ड चौदा किसमें जाता है यहाँ एदम सीधा सीधा है तो वर्ड चौदा तुम्हारा जायवा जिस्टी परमाडू संखिया bütün और चौदा परमाडू संखिया किस्टी होती है जैसे X वाई पता चल जिया तो टार्बन सिल्कॉन इस तरी के सा ओके चलो एक्स और वाई इसलिए मैं पैचा आप देखो बहुत सारी चीज़े बनाई जा सकती जैसे एक्स वाई पता चल जिया तुमसे टे दिया जाए डा टी एक्स फॉर्मला बनाए एक्स वाई टू बताई इस्टा अडुभार क्या ह तो तुम्हें टेल्सियम और सिल्कॉन का आडुभार पता हो ना चीज़े परमाडुभार निडाल लेना सेंवजट्ता पूछ ले रहा है कि बताई एक्स की संवजट्ता क्या है तो सेटेंड वर्ड में आया इस्टा मतलब प्लस दो सेंवजट्ता हो टी ऐसे धेर सारे शुरू होड़ा और अठारा दुनी छत्ते अठार दी चौवण यानि आवर्द पांच में जो सैते से लेके चौवण के भी छुड़ा लेटे इन्होंने बोला है वर्ड आपका सूला भी होना चीए वर्ड कैसा होना चीए सूला अब याद परो जो वर्ड शूला होता है आप वो ट्स्टा अलिमेंट होता है तीम आता है तो मैंने आपको पूरा याद प्ञाए है तो बला सूला तुपार वो इसनीच से माध और अट सीजन की परमाराणус dochy सोला होती है तो मुझे अब फिर से इसमे आ ठार जोड़ना पड़े पहले आठ जोड़ चुटे हैं अब इसमें अठारा जोड़ा जाएदा तो बताई तितना हो जाएदा आठ चर बारा एट और पाथ बावन देख लो तो इस्टा मतलब यह हुआ कि वर्ड सोला में तेलेनियम की परमाडू संख्या बावन आई अब तेलेनियम की परमाडू संख्या बावन आई तो इस्टा मतलब एक्स जो होड़ा वो टंफर्म तेलेनियम ही होड़ा बताईए एक्स जो होड़ा वो टंफर्म तेलेनियम ऐसे निटाल सकते हो, देटो मैं आपको ताओ, हीलियम, जैसे कि हीलियम है, नियोन है, आरेडन है, क्रिप्टोन है, जीनोन है, और लास्ट वला और माली जे रेडाउन है, इन सब की मुझे परमाडू संख्या पता रणनी है, निकल आई रही, कोई हमएं बड़ी बात रही, कैसे है, देखो, हीलियम और फिर आपना जोड़ा जायडा, फिर बकतिस, तो बक्तिस जोड़ा जायदा तो रेडियम टींप्यास, रेडनन टींप्यासी अभी और भी जोड़ा जा सकता है, वहत्डी noun और 86, 118 हो जाएदा तो लाश्ट वो जी आ जाएदा तो वही सेम लॉजित मैंने बताया X पता चल दिया, अभी नोगने Y क्या बोला है Sir Y आवर्थ दो टा है तो आवर्थ दो में याकड़ो परमाडू संक्या 3 से लेके 10 तक आता है लेके वर्ड 18 बोला तो वर्ड 18 में तो वाली डैस आ जाती है कौन वाली? नोबल डैस है तो 3 से लेके 10 ते बीच में कौन सी नोबल डैस पड़ेगी? तो 3 से लेके 10 ते बीच में पड़ेगी नियोन, यानि Y जो होड़ा वो Sir, नियोन होड़ा, टन्फरॉंड थोड़ी हिलियम नियोन, आड़न और नियोन की परमाणूशन क्या होती है बाईजाब? 10 अब धेरो सवाल बन सकते आप्ता टेलियम नियोन पता चल दिया एट फॉर्मला बना दे राठी Sir, X, Y2 तो बताई अडूभाल क्या है तो वह आड़ेटी बाते हैं मेरा बस उद्देश यह था थी आप सम्वाल यह सवाल फैसन में चलना है आज त protein यह सवाल क्या है? Faisन में चलना है तो मेरा उद्देश बस यह था थी आप आप आवर्स सड़नीटी बारे में थोड़ा सा जानी है और आवर सार नेटे बारे में ये देखिए इस तरह के सवालों में हम लोड एक्स और वाई कैसे गल सकते हैं अब आपको बात अटर समझ में आई हो तो नीचे मुझे टमेंट रखे जगू बताईए और किसी भी तरह का कोई डाउट है जैसे माले बहुत सारे बच्चों तो डाउट होता है तो सर अभी मुझे ये नहीं समझ भाया है प्लीज मुझे एस्प्लें टीजे नीचे टमेंट रीजे या फिर आप जो है मेरे इस परसनल कॉंटेक्ट नंबर पे कॉल टर्टे भी अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं डूधरी बात मैं बता दू इस तरह एका जो टॉपिट है वह आपको यूटुब पे कहीं नहीं मिलेगा ये बात आप सके पता है तो यह सारा टॉपिट आपको साइन्स के मेरे पेट कोर्स में मिलेगा आपनों चाहों तो साइन्स के पेड कोर्स जोईन कर सकते हो और इस त मतलब 499 में आपको Fizzits भी, Chemistry भी, Belogy भी, तीनों चीजे मिलेगी, Fizzits, Chemistry, Belogy, तीनों चीजे, मज़े की बार बताओ, ये बैच आपको क्यों जोइन करना चाहिए, ठेके, क्यों जोइन करना चाहिए, उस्टेली मैं बता दू, इस बैच की सबसे खास बात यह है, कि मैं आपको 1000 एक्सपेक्टेड कोश्चन की PDF दूँगाई से, ये ये कोश्चन की PDF बड़ी इंपॉर्टे ये बैच को जोइन करने के लिए, मैं लिंक भी दलवा दूँगा, क्रमेंट पॉट्स में, आप उससे जाते भी जोइन कर सकते हैं, और मज़ेटी बात यह है कि जब आप इस बैच को जोइन करने के बाद, हम लोग प्रॉपर एक ग्रूप बनाएंगे, और आप लोग नहीं पड़ा, फिरे चले धन्यवाद दोस्त